नमस्कार दोस्तों, TIWARY CLASSES में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में शमशेर के काव्य के मुख्य स्वर या फिर कह सकते हैं शमशेर के काव्य का मूल भाव या मूल संवेदना या फिर शमशेर के काव्य में सौंदर्यानुभूति, है ना, तो इन टॉपिक्स पर बात करेंगे। ये टॉपिक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट है, साथ ही ये टॉपिक बहुत ही आसान है। हमें तो पूरा विश्वास है कि इस वीडियो को आप एक या दो बार देखने से ही इसको आप एग्जाम में लिखकर आ सकते हैं। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। आप जानते हैं कि शमशेर को सौंदर्य, प्रेम और दर्द का कवि माना गया है। उनकी मान्यता है कि कलाकार का नजरिया सौंदर्यात्मक होना चाहिए। यथार्थ रूप को कलात्मक रूप में बदलना ही कला है और इसके लिए कलाकार कवि की दृष्टि सौंदर्यात्मक तो होनी आवश्यक है, है ना। तो इनके कविताओं का जो मूल स्वर है इसको हम लोग वन बाय वन देख लेंगे। तो पहले हम लोग देखेंगे जो आत्मपरक कविताएं हैं, है ना, अर्थात मिला जुला के अपने मन की भावना या अपनी बातें जो उन्होंने कही है। शमशेर की कविताओं का मूल भाव प्रेम है, देश प्रेम, मानव प्रेम, प्रकृति प्रेम और नारी प्रेम, है ना, सभी तरह के प्रेमों का उन्होंने उल्लेख किया है अपनी रचनाओं में। मुक्तिबोध ने शमशेर को आत्मपरक कवि कहा है ना। मुक्तिबोध एक दूसरे कवि है ना, इन्होंने इसे आत्मपरक कवि कहा है, है ना। क्या कारण है? उनकी आरंभिक कविताएं निज भाव की कविताएं हैं। अपनी आरंभिक कविताओं के संग्रह उदिता की भूमिका में उन्होंने लिखा है कि वह उन पाठकों के लिए लिखते हैं जो उनकी हंसी खुशी और दुख दर्द की आवाज़ सुनता है और समझता है। इसका सबसे ज्वलंत उदाहरण उनकी कविता भाभी है ना। पत्नी की मृत्यु के बाद जब अकेलापन उन्हें बहुत सताता है, वो दर्द से बेहाल हो जाते हैं, दिल रोता है, तड़पता है, वो बेचैन हो उठते हैं, तो कलम उनकी इस बेचैनी को, तड़प को, हृदय की चित्कार को व्यक्त करने लगती है। ये दर्द प्रेम और सौंदर्य न पाने का रोमानी दर्द है। उनका अकेलापन अस्तित्ववादी कवि का अकेलापन न होकर रोमानी कवि का अकेलापन है। संगी साथी का प्रेम न पाने वाले अतृप्त मनुष्य की बेचैनी का दर्द है। यह तड़प, यह चुभन, यह दर्द उनकी अन्य कविताओं जैसे आज हृदय भर भर आता है या फिर कवि कला का फूल हूँ मैं या फिर वाणी, ऐसी कविताओं में परिलक्षित होता है। स्थिर है सबकी बात, है ना, इस कविता में चित्रित रात बड़ी उदास दिखाई देती है, है ना। इस कविता में वे दिखाते हैं कि वायु गतिहीन है, चांद में कोई चमक नहीं है, नीली रात शीशे की तरह भारी है, पेड़ स्थिर है मानो ठिठुर गए हैं, कहीं कोई उल्लास नहीं, कोई उमंग नहीं, कोई हलचल नहीं। उष्मा से रिक्त यह अंधेरी रात केवल गहन उदासी, गहन निराशा पैदा करती है। निराशा और अकेलेपन की काली लहरें इतनी भयावह हो उठी है कि कवि को यह जिंदगी काली नागिन सी लगने लगती है, है ना। इसीलिए तो वे कहते हैं, मैंने कैसी नागिन पाली, हरली जिसने उर की लाली, है ना। इस प्रकार उनकी आरंभिक कविताओं में अपनों से बिछुड़ने का दुख, अकेलेपन का संत्रास, अभाव की कटु अनुभूति, सूनेपन की बेचैनी सर्वत्र दिखाई देती है। विशेषता यह है कि यह दर्द, यह अकेलापन, यह हताशा न अस्तित्ववादियों जैसी है और न ही कवि ने मन के विषाद पर रहस्य का पर्दा डालकर उसे छायावादी कवियों की तरह आकर्षक बनाने का प्रयास किया है। यह निराशा, यह दर्द, यह बेचैनी कवि की अपने अकेलेपन से उत्पन्न अनुभूति है और मन की गहराई से निकली है, है ना। प्रणयानुभूति का अगर बात करते हैं तो सौंदर्य और प्रेम का अटूट संबंध है, है ना। हम लोग कहते हैं सौंदर्य चाहे नारी का हो या प्रकृति का, भावों का हो या विचारों का, हमें आकृष्ट जरूर करता है और यह आकर्षण ही प्रेम को जन्म देता है। छायावादी, उत्तर छायावादी कवियों के समान शमशेर के काव्य में भी संयोग सुख की तुलना में वियोग की पीड़ा का ही चित्रण अधिक है, है ना। उनकी प्रणयानुभूति और प्रेम विषयक अवधारणा को समझने के लिए आधुनिक काल की मीरा महादेवी वर्मा के काव्य से उनके काव्य की तुलना करना उपयोगी होगा, है ना। अर्थात मीरा और महादेवी वर्मा ने वियोग पीड़ा का ही अधिक वर्णन किया है ना। दोनों के प्रेम भाव के अतृप्त रहने की पीड़ा है, दोनों के मन में प्रियतम से मिलने की ललक है। महादेवी कहती है, जो तुम आ जाते एक बार, तो शमशेर आओ इस कविता में अपनी ललक इस प्रकार प्रकट करते हैं, तुम आओ तो खुद घर मेरा भर जाएगा, इन कोनो मकामे तुम जिसकी हवा हो लय हो, है ना। तो इस तरह से समानता है, है ना। शमशेर का प्रेम भी विलास नहीं है, वो गहन आंतरिक संघर्ष का प्रतिफल है। प्रिय का प्रेम पाने की उनकी अभिलाषा बड़ी उत्कट से है। प्रेमिका को खो जाने का एहसास उनके अकेलेपन की पीड़ा को तीव्र कर देता है। प्रेमिका के अभाव में यह अकेलापन उनके दर्दों को ही नहीं, जिंदगी को भी वीरान बना देता है। अधिकांश आलोचक उनकी प्रणय भावना को उनके जीवन में व्याप्त नारी के अभाव से उत्पन्न असंतोष से जोड़कर देखते हैं और मानते हैं कि नारी शरीर का सौंदर्य उन्हें अपनी ओर खींचता था। नारी शरीर के सौंदर्य के प्रति आकर्षण पुरुष का सहज मनोभाव है। जहाँ महादेवी निष्ठुर प्रियतम के न आने पर स्वयं को सुनेपन की रानी अखंड सुहागिनी समझती है और कहती है कि मिलन का मत नाम लो, मैं विरह में चीर हूँ। उनका प्रेम ब्रह्म के प्रति उन्मुख होकर उदात्त बनकर रहस्यवादी कवियों का प्रेम बन जाता है, है ना। वहीं शमशेर प्रिय के न आने पर एकाकीपन को वरदान मानकर अपना जीवन की कला की साधना के लिए समर्पित कर देते हैं। अर्थात इन दोनों ने ही विरह को ही अपना ताकत बना लिया है ना, और इसी को अपना जीवन का राह मानकर इसी पर आगे बढ़े। प्रकृति चित्रण का अगर बात करें तो शमशेर की जो रचनाएं हैं उसमें प्रकृति चित्रण में ये विशेषताएं दिखाई देती है। पहली विशेषता का बात करें तो वह प्रकृति का तटस्थ भाव से केवल दर्शक के रूप में चित्रण नहीं करते, अपनी मनोदशा के अनुरूप प्रकृति जैसी उन्हें दिखती है वैसा ही चित्रण करते हैं। और चूंकि उनकी कविता दर्द की कविता है, अतः प्रकृति का उदास रूप ही उनके काव्य में मिलता है। दूसरा पॉइंट का अगर बात करेंगे तो उन्होंने प्रकृति को उसके विभिन्न रंगों तथा उसकी गतियों में देखा है, अतः उनके चित्रों में रंगों और गतियों का विशेष रूप से अंकन मिलता है। वैसे ही अगर अगला पॉइंट देखें तो उनका वर्ण परिज्ञान भी अद्भुत है। उन्होंने बैंगनी संधली, भूरे सुरमई सिंदूरी, है ना, धूले सांवले, पीले गुलाबी, हरे काले, नीले गहरे लाल, गोहर, है ना, जमुर्रद रंगों के अंतर को पहचाना है तथा बादलों, संध्याकालीन आकाशों आदि के चित्र में इन रंगों का प्रयोग किया है। उन्होंने बड़ी बारीकी से रंगों को पहचाना है, है ना। वैसे ही अगर अगले पॉइंट का बात करें तो रंगों के प्रयोग के अतिरिक्त प्रकृति के गतिशील चित्र उनके प्रकृति चित्रण की एक अन्य विशेषता है। अगले पॉइंट का बात करें तो प्रकृति का अंकन करते समय उनके मन का कोई भाव या कोई विचार प्रकृति को अपने रंग में रंग लेता है। जैसे ढलती शाम तथा गहराती रात के चित्र कवि की मनःस्थिति का अंकन करते हैं। पाठक की आंखों के सामने प्रकृति का तथा मन में कवि की मनोदशा का चित्र एक साथ उभर कर आ जाते हैं। सांध्यकालीन आकाश और उसमें विचरण करते बादलों का चित्रण करते समय उसका हृदय प्रेयसी की स्मृति से बोझिल है, अतः उन्हें संध्या तथा बादल दोनों ही अवसाद में डूबे नजर आते हैं। दिल की चोट, दर्द, चुभन पृष्ठभूमि का कार्य करते हैं और फिर लेखनी प्रकृति को विभिन्न रंगों तथा गतियों के साथ चित्रित करती है, है ना। समाज उन्मुखता का अगर बात करें कि समाज के लिए वो किस तरह की रचनाएं करते हैं, तो शमशेर अंतर्मुखी स्वभाव के व्यक्ति हैं, अतः मार्क्सवादी विचारधारा के पक्षधर होते हुए भी हिंदी के अन्य प्रगतिशील कवियों के समान उन्होंने जीवन के सामाजिक सरोकारों को अपने काव्य का सरोकार नहीं बनाया, है ना। फिर भी शोषितों तथा उत्पीड़ितों की यातना को देखकर जब उनका हृदय पीड़ा और क्षोभ से भर उठता है तो वो ऐसी कविता लिखते हैं जिसमें प्रगतिवादी काव्य की तरह शोषकों के प्रति आक्रोश है और शोषितों के प्रति करुणा एवं सहानुभूति भी है, है ना। ग्वालियर के मजदूरों पर जब सामंती सरकार ने मजदूरों के जुलूस पर गोली चलवाई तो शमशेर का हृदय का पीड़ा और आक्रोश, है ना, हाहाकार कर उठा। वे लिखते हैं, यह शाम है कि आसमान खेत है पके हुए अनाज का, लपक उठी लहू भरी दरातियाँ कि आग है धुआं धुआं सुलग रहा ग्वालियर के मजदूर का हृदय, है ना। तो इन पंक्तियों में केवल करुणा का भाव नहीं है, क्रांति का संकेत भी है, है ना। राष्ट्र प्रेम और विश्व बंधुत्व, है ना। अब इस टॉपिक पर बात कर लेते हैं ना, ये भी एक प्रमुख स्वर है, है ना।
शमशेर ने द्विवेदी युग के कवि की तरह भारत माता की वंदना एवं भारत का गुणगान करने वाली कविताएं भी लिखी है। इनमें कोई नई ध्वनि सुनाई नहीं देती है, है ना, माने ज़्यादा विशेष कुछ नहीं है, है ना। विशेषता यह है कि न तो इन्होंने मैथिली शरण गुप्त की तरह भारत को तीनों लोकों से प्यारा विधाता की अद्भुत सृष्टि कहा है और न ही उनकी राष्ट्र प्रेम की कविताओं का स्वर उग्र और आक्रामक राष्ट्रीयता वाला है, है ना। इसका कारण है उनकी उदार मानसिकता वाली दृष्टि और विश्व बंधुत्व की भावना। उनके लिए राष्ट्र या देश से अधिक महत्वपूर्ण है संपूर्ण विश्व, समस्त मानव जाति और उसकी सुख समृद्धि के लिए राष्ट्रीय भावना को भी त्याग कर पूरे विश्व को ही अपनाना होगा, है ना। इसी धारणा के कारण जो हम लोग कहते हैं ना वसुधैव कुटुंबकम, है ना, तो इसी धारणा को वे मानते थे। इसी धारणा के कारण उन्होंने उग्र राष्ट्रभक्ति के उद्बोधनात्मक गीत ज़्यादा नहीं लिखे हैं। विभिन्न देशों की विभिन्न संस्कृतियों उनके साहित्य में बसी आधारभूत एकता दिखाकर कवि सांस्कृतिक सामंजस्य एवं वसुधैव कुटुंबकम का पाठ पढ़ने की प्रेरणा देते हैं। वह शांति की आवश्यकता पर बल देते हैं, क्योंकि मानव जाति का विकास, उसका सुख, उसकी समृद्धि सब शांति पर निर्भर करते हैं। सारांश यह है कि शमशेर की कविता का मूल भाव मानव प्रेम, प्रकृति प्रेम व नारी प्रेम तथा काव्य की मूल संवेदना है दर्द, है ना, और अपना निजी व्यक्तिगत दर्द भी है, साथ ही मानव मात्र का दर्द भी है। तो इस प्रकार आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कर सकते हैं, साथ ही चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।